So hey guys, welcome back to my channel. So friends, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। जो लोग रिसेंटली पास कर चुके 12th या ग्रेजुएशन पास कर चुके हैं, उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटी आ गया है। बहुत सारे प्राइवेट जॉब अपॉर्चुनिटी है, अब बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटी है। तो दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट क्या करता है, प्राइवेट जॉब करने के लिए बहुत ही इंटरेस्टेड होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हर कोई यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब के लिए गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं, बट हमारे देश में जो कि यहाँ पे जो चलाया है गवर्नमेंट जॉब पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। इसके लिए बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, प्राइवेट जॉब के लिए इंटरव्यू देते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप प्राइवेट कंपनी में जॉब करना चाहते हो तो यहाँ पे मोस्ट आस्क्ड जो कि जो जो क्वेश्चन होता है मैं उसका कुछ यहाँ पे डिटेल्स आप लोगों को बताऊंगा। मैं यहाँ पे 8 क्वेश्चन आप लोगों को बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप अगर कोई भी प्राइवेट कंपनी में जाते हो या कुछ भी कोई कंपनी में अगर इंटरव्यू के लिए जाते हो तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा यही क्वेश्चन आपको पूछते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि अगर आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है। इसके साथ साथ ये वीडियो भी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। तो दोस्तों अगर मेरे चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए मेरे इस चैनल को। इसके साथ साथ लेटेस्ट वीडियो देखना मत भूलिए। तो दोस्तों आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले नंबर पे दोस्तों पहले नंबर पे जो क्वेश्चन है, tell me something about yourself. तो दोस्तों अगर आप कोई भी प्राइवेट कंपनी में जाते हो या कोई भी कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाते हो तो आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन पहले ही आपको पूछते हैं, क्योंकि जो इंटरव्यूअर है वो जानना चाहते हैं कि आपका जो टेल मी your self में आपके पास जो जो है डिटेल्स आपको यहाँ पे जानना चाहते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोगों को बता दूंगा कि किस तरह से आप इस क्वेश्चन को आंसर दे सकते हैं। तो बेसिकली आपको यहाँ पे आपका नेम, आपका एड्रेस, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस, अगर आप एक्सपीरियंस्ड है तो आप एक्सपीरियंस बोल सकते हैं, अगर आप फ्रेशर है तो आप यहाँ पे फ्रेशर बोल सकते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शॉर्ट में आप अगर आप आंसर देते हो तो यहाँ पे आपका टाइम भी बच जाता है। इसके साथ साथ इंटरव्यू जो लेते हैं उसका भी यहाँ पे टाइम मेंटेन होता है। तो दोस्तों यही कुछ जो कि डिटेल्स है tell me about yourself के अंदर, अगर आप ये सारे डिटेल्स आप देते हो तो आपको यहाँ पे हो जाता है। उसके बाद दोस्तों जो है सेकंड नंबर पे why do you want to work in our company. तो दोस्तों ये भी एक मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन है। हर एक कंपनी में जाते हो तो इंटरव्यूअर यही क्वेश्चन आपको आस्क करता है कि क्यों हमारे कंपनी में आप ज्वाइन होना चाहते हो। तो दोस्तों अगर आप फ्रेशर हो तो आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली बोल सकते हो कि मैं जॉब ढूंढ रहा हूँ या मैं जॉब ढूंढ रहा हूँ और आपके कंपनी एक बहुत ही बिगर कंपनी है, यहाँ पे अगर आप मैं ज्वाइन होता हूँ तो मेरे जो फ्यूचर है वो बहुत ही एक सेटल हो सकता है। अगर आप एक्सपीरियंस्ड है तो आप बोल सकते हैं मैं एक बिग बिग अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा हूँ, मैं जहाँ पे काम करता था उससे भी ये एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे इस कंपनी के आपके कंपनी जो है इस कंपनी में मैं जॉब करना चाहता हूँ। इसके साथ साथ आप कुछ आपका इस कंपनी के कुछ रेपुटेटेड बात भी आप कर सकते हैं कि आपका कंपनी जो है इतना रेपुटेटेड है, ये बहुत ज़्यादा स्प्रेड है ऑल ओवर इंडिया या उससे भी ज़्यादा बहुत सारे कंट्री में। तो यहाँ पे आपका पॉजिटिव रहना आपका हर वक्त आपको देखना होता है। उसके बाद दोस्तों थर्ड क्वेश्चन जो है what are your strength. तो दोस्तों यहाँ पे आपका स्ट्रेंथ क्या है यहाँ पे पूछता है। तो दोस्तों स्ट्रेंथ के अंदर आपको यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि आप कोई भी एनवायरनमेंट एडाप्ट कर सकते हो बहुत ही इजीली। इसके साथ साथ आप बहुत ही हार्ड वर्किंग हो, ऑनेस्ट हो एंड क्रिएटिविटी हो कि हर एक काम से और भी ज़्यादा काम करना चाहते हो, या आपके जो काम करने के क्रिएटिवनेस है वो भी आपको बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर करते हैं। तो दोस्तों ये भी इस क्वेश्चन के आंसर हो सकता है। अगर आप इस क्वेश्चन के आंसर देना चाहते हैं आप इस तरह भी दे सकते हो। उसके बाद दोस्तों what is your weakness. तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा पूछते हैं, बहुत हर एक कंपनी में अगर इंटरव्यू के लिए जाते हो तो ये क्वेश्चन भी पूछते हैं कि क्या है आपके वीकनेस। तो दोस्तों पहले यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ वीकनेस के मतलब यहाँ पे आपका जो वीकनेस है कि मैं देरी से पहुँचता हूँ या मैं काम लेट करता हूँ, ये सब अगर आप बोलते हो तो यहाँ पे आपका नेगेटिव एक थॉट चला जाएगा इंटरव्यूअर के पास। तो दोस्तों इसके लिए मैं आप लोगों को बताऊंगा अगर आप हर वक्त पॉजिटिव थिंकिंग या पॉजिटिव जो चीज़ है आपके पास आप सभी प्रोवाइड कीजिए इंटरव्यू के पास। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप वीकनेस के बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका जो नेगेटिव वीकनेस है आप नहीं बोले तो यहाँ पे सही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको आपका जो पॉजिटिवनेस है आपको यहाँ पे नेगेटिव में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जैसे कि आप लोगों को बोलना होगा मैं सीधा बात करता हूँ, मैं बात नहीं, हर वक्त बात नहीं करता, उल्टा सीधा बात नहीं करता, टाइम में हर वक्त पहुँचता हूँ, इसके साथ साथ बिना काम के बात नहीं करता हूँ, ये सब चीज़ आपको यहाँ पे बोलना होगा। उसके बाद दोस्तों और एक क्वेश्चन जो है why should I hire you. तो दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यूअर जो है यहाँ पे बोलते हैं कि क्यों मैं आपको हायर करूँगा मेरे कंपनी में। तो दोस्तों यहाँ पे आपको आपका जो स्किल है, आपका जो टैलेंट है, आपके पास जो जो एक्सपीरियंस है, आपके पास जो जो एबिलिटी है, आप सब कुछ यहाँ पे बोल सकते हैं। यहाँ पे आपका जो टैलेंट है बेसिकली यहाँ पे वो देखना चाहते हैं कि आपके क्या क्या टैलेंट है, आप उसके ऊपर आप लोग ये बोल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों 6 नंबर पे जो क्वेश्चन है, what information you have about our company. तो दोस्तों कंपनी के कुछ इन्फॉर्मेशन वो लोग जानना चाहते हैं कि अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो आपके पास क्या है, आपके पास क्या नॉलेज है उस कंपनी के लिए। तो दोस्तों थोड़ा बहुत जिस कंपनी के लिए इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं उसके पहले आप गूगल में जाके कुछ सर्च कर लेना उस कंपनी के लिए। इसके अलावा अगर कुछ भी आपके पास नॉलेज नहीं है आप उस कंपनी के लिए इस तरह से बोल सकते हैं कि इस कंपनी बहुत ही बड़ा एक कंपनी है, ऑल ओवर इंडिया में इसका स्प्रेड है, इसके साथ साथ बहुत सारे ब्रांचेस है, ऑफिस है। इसके लिए ये यहाँ पे अगर मैं ज्वाइन करता हूँ तो यहाँ पे मेरा जो फ्यूचर है वो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हो सकता है। तो दोस्तों इस तरह से भी ये क्वेश्चन को आप कवर कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों 7 नंबर पे जो क्वेश्चन है, why are you looking for a job change. तो दोस्तों ये बेसिकली जो एक्सपीरियंस्ड है उन लोगों के लिए है कि बोलते हैं कि आप क्यों वो जॉब छोड़ना चाहते हो। तो दोस्तों इसके लिए आप लोगों को बोलना होगा कि मैं बिगर अपॉर्चुनिटीज ढूंढ रहा हूँ, मैं एक बहुत ही बढ़िया कंपनी के लिए काम करना चाहता हूँ, इसके लिए मैं इस जॉब को छोड़ना चाहता हूँ। लास्ट जो क्वेश्चन है, what is your salary expectation. तो दोस्तों ये जो है बहुत ही आस्क्ड क्वेश्चन है। तो अगर आप फ्रेशर है कभी भी आपका जो सैलरी एक्सपेक्टेशन है आप नहीं बोल सकते। अगर आप एक्सपीरियंस है तो आपका जो सैलरी है दूसरा आप पहले जो कंपनी के लिए काम करते उसके ऊपर आपका सैलरी मिल जाएगा। तो दोस्तों यही था 8 जो कि मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन है ऑल ओवर वर्ल्ड जो प्राइवेट कंपनी में कहते हैं। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन अगर आप प्रिपेयर करके जाते हो तो आपका जो जॉब है मिल सकता है। तो दोस्तों यही वीडियो मैं यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। अगर आप लोगों को पसंद आया लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.